अस्सलाम वालेकुम, this is Mian Umer, your real estate consultant. आज हम बात करेंगे कि lahore smart city के अंदर इस टाइम जो है वो balloting सीज़न चल रहा है। हम इसको balloting सीज़न ही कहेंगे कि जब भी सोसाइटी ने अपने acknowledgment slips या balloting का अनाउंसमेंट की है तो बहुत सारे लोगों ने जो है वो अपनी पेमेंट्स वगैरह जमा करवाई हैं और जमा करवा के अपनी जो फाइल्स हैं उसको वो balloting के अंदर इंक्लूड करवाते हैं। तो अभी रिसेंटली lahore smart city ने अपनी सेकंड balloting की जो डेट थी उसको एक्सटेंड की है और एक्सटेंड करने के साथ ही जो है वो एक दफ़ा फिर वो तमाम क्लाइंट्स जो कि अपनी फाइल्स को सेकंड balloting में इंक्लूड करवाना चाहते थे उनके लिए एक नई अपॉर्चुनिटी आई है, एक नई एक नया चांस है उनके लिए कि वो अपनी फाइल्स को जो है वो सेकंड balloting में इंक्लूड करवाएं और इंक्लूड करवाने के बाद अपना प्लॉट नंबर लें और चाहे तो वो मार्केट से एग्जिट ले सकते हैं एक अच्छे प्रॉफिट के साथ। अगर वो उसको रिटेन करना चाहते हैं तो वो फिर जो पोजेशन के टाइम जो है वो एक बहुत अच्छा प्रॉफिट लेके वो मार्केट से एग्जिट हो सकते हैं। और अगर आप लोग रेजिडेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम इसको भी देखें तो रेजिडेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से भी जो है वो सोसाइटी की लोकेशन और जिस तरीके से डेवलपमेंट सोसाइटी कर रही है वो मतलब कि इस तरह की उसके सराउंडिंग में जितनी भी सोसाइटीज़ हैं कहीं पे भी ऐसी डेवलपमेंट जो है वो हमें देखने को नहीं मिल रही। तो अभी रिसेंटली जो lahore smart city ने अपनी सेकंड balloting को एक्सटेंड किया है और साथ ही उन्होंने अनाउंस किया था कि हम दोबारा से जो है वो acknowledgment slips जो है वो इशू कर रहे हैं। तो आप लोग अगर अपनी फाइल्स को सेकंड balloting के अंदर इंक्लूड करना चाहते हैं तो आप लोग उसको अपना जो क्राइटेरिया सोसाइटी ने दिया था कि 75% आपने पे करना है अगर आप अपना चॉइस वाला प्लॉट लेना चाहते हैं, और आपने 60% पे करना है अगर आप लोग जनरल बैलेट के अंदर इंक्लूड होना चाहते हैं। तो अगर आप वो क्राइटेरिया को मीट करते हैं तो आप सेकंड balloting का पार्ट बन सकते हैं। तो अब इसके अंदर जो थोड़ा सा एक जो चीज़ पेशरफ्त जिसको हम कहेंगे या थोड़ी सी जो अपडेट न्यू आई है कि सैटरडे कल की डेट तक जो है वो lahore smart city के अंदर 5 Marla एग्जीक्यूटिव और 7 Marla एग्जीक्यूटिव के जो प्लॉट्स हैं वो सारे कंप्लीट बुक हो चुके हैं। अब मज़ीद जो है वो 5 Marla एग्जीक्यूटिव और 7 Marla एग्जीक्यूटिव की जो फाइल्स हैं उसको सेकंड balloting के लिए acknowledgment slips जो हैं वो इशू नहीं की जा रही। तो इसका एक सिंपल सा सोल्यूशन है कि ये भी सोसाइटी दे रही है कि क्योंकि 5 Marla ओवरसीज़ और 7 Marla ओवरसीज़ की जो फाइलें हैं उसके अंदर अभी एक क्वेश्चन है कि अगर आप उसकी फाइल्स अगर आपके पास मौजूद हैं ओवरसीज़ की तो आप उसको क्राइटेरिया को मीट करें और आप अपने फाइल के अगेंस्ट जो है वो acknowledgment स्लिप हासिल करके तो आप उसको balloting के अंदर इंक्लूड कर सकते हैं। तो इसके अंदर सोसाइटी ये भी एक ऑप्शन दे रही है कि अगर आपके पास एग्जीक्यूटिव वाली फ़ाइल है, क्योंकि अब एग्जीक्यूटिव की फ़ाइल का जो जो उसका था स्लॉट्स थी वो सारी बुक हो गई हैं, तो आप अपनी एग्जीक्यूटिव की फ़ाइल को ओवरसीज़ के अंदर कन्वर्ट करवा सकते हैं। तो उसके लिए आपको अपना, अपना डिफरेंस पे करना पड़ेगा और साथ ही आपको जो वो 75% है अमाउंट वो पे करनी पड़ेगी। सपोज अगर किसी बंदे की 18 लाख वाली फ़ाइल है, 18 लाख वाली फ़ाइल जो है अगर आपने उसको ओवरसीज़ के अंदर कन्वर्ट करना है तो आपको ओवरसीज़ का डिफरेंस पे करना पड़ेगा कि 18 लाख वाली एग्जीक्यूटिव की फ़ाइल थी और 19 लाख रुपए की ओवरसीज़ की फ़ाइल थी, तो वो जो 1 लाख रुपए का जो डिफरेंस है वो आप पे करेंगे और साथ अपना 75% या 60% अमाउंट पे करेंगे तो आपकी फ़ाइल फ़ौरन से जो है वो ओवरसीज़ में कन्वर्ट हो जाएगी और कन्वर्ट होने के बाद आपको Acknowledgement स्लिप जो है वो इशू कर दी जाएगी। सेम केस जो है वो आप सेवन सात 7 Marla में भी कर सकते हैं और आप किसी और फाइल के अंदर भी जो है ये सेम सिनेरियो जो है वो कर सकते हैं, चाहे वो रेजिडेंशियल हो या कमर्शियल हो। आप अपना डिफरेंस पे करें और डिफरेंस पे करने के बाद आपको जो है वो ओवरसीज़ की acknowledgement स्लिप जो है वो दे दी जाएगी। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है तमाम क्लाइंट्स के लिए जो लोग अपने सेकंड balloting में अपनी फ़ाइल्स को इंक्लूड करवाना चाह रहे थे और जैसे ही फ़ाइल जो है उसको नंबर लगता है तो उसकी वैल्यू के अंदर जो है वो अच्छा खासा इंक्रीज़ होता है और ये इंक्रीज़ जो है वो हमें प्रीवियस भी lahore smart city की फ़ाइल्स के अंदर देखने को मिला है कि फ़ाइल्स का डिफरेंट फाइल के प्राइस के अंदर और Balloted Plots की प्राइस के अंदर तकरीबन 5 से 6 लाख रुपए का डिफरेंस जो है वो हमें देखने को मिला है अभी तक, क्योंकि इस टाइम रिसेशन चल रहा है पाकिस्तान के अंदर, इकोनॉमिकल कंडीशन भी डाउन है, रियल एस्टेट की कंडीशन भी डाउन है, लेकिन इस सारी कंडीशन के बावजूद भी जो है वो नंबर वाले प्लॉट्स जो हैं वो इस टाइम भी एक अच्छे प्रॉफिट के ऊपर जो है वो मार्केट के अंदर अवेलेबल हैं। और वो जो फाइल्स जिनके ऊपर नंबर लगा हुआ था उन्होंने अपनी एक वैल्यू जो है उसको मेंटेन किया हुआ है और वो उस वैल्यू से नीचे जो है वो अभी तक नहीं आ रहे। तो मज़ीद जो है वो इसके अंदर यही चीज़ें हम लोग सजेस्ट करेंगे और सोसाइटी भी यही चीज़ सजेस्ट कर रही है, क्योंकि सोसाइटी अब जा रही है डिलीवरेंस की तरफ। तो जब कोई सोसाइटी डिलीवरेंस की तरफ जाती है तो वो फिर इस तरह के स्टेप्स लेती है कि हम क्लाइंट्स को जो है वो चांस दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो अपनी पेमेंट्स को क्लियर करके अपने फाइल्स को नंबर लगवाएँ और नेक्स्ट उनको जो है वो टाइम से डिलीवरी दी जाए और वो वहाँ पर अपना जो है वो घर वगैरह बना सकें। तो ये थी अब तक की lahore smart city की जो balloting सीज़न चल रहा है उसकी एक अपडेट कि आप किस तरीके से जो है अपना इन मामलात को जो है वो सेटल कर सकते हैं, अपनी फ़ाइल्स को आप नंबर लगवा सकते हैं, एग्जीक्यूटिव है, ओवरसीज़ है, आप इनको कन्वर्ट भी कर सकते हैं। तो ये थी अब तक की जो है वो अपडेट lahore smart city से रिलेटेड। तो अगर आप lahore smart city की किसी भी तरह की कोई इन्फॉर्मेशन हासिल करना चाहते हैं तो आप नीचे दिए गए नंबर्स पर राब्ता कर सकते हैं। Thank you.